नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। आ गया है यारों का यार होस्ट राहुल भोज। बताने के लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि कैसे Manisha Rani और Manisha Rani के फैंडम ने, जी हां, social media को हैक कर डाला है। जी हां, वीकेंड का है आज दिन, यानी कि सैटरडे है, और जनता मनीषा की इतनी एक्टिव हो गई है कि उसने social media पे हंगामा मचाना शुरू कर दिया है। आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana, मैं हूं यारों का यार होस्ट राहुल भोज। मेरा दूसरा नया चैनल राहुल भोज कॉमेडी है, कमेंट सेक्शन में लिंक पेस्ट कर दिया है, देखना ना भूलें दोस्तों से। तो यहां पर आप लोगों को बताना चाहता हूं तो Manisha Rani का एक एरा आ चुका है और उसकी शुरुआत हो चुकी है। मनीषा के जितने भी हेटर्स हैं वो अपनी चुप करके उंगली मुंह पे लगा लें, क्योंकि उनको करारा जवाब दिया है Manisha Rani के फैंस ने। इस वक्त इंडिया ट्रेंडिंग लिस्ट की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो इंडिया ट्रेंडिंग लिस्ट में Manisha Rani बवाल मचा रही है। जी हां, मैं आपको बताना चाहता हूं, एक सेकंड मैं आपको प्रूफ दिखाता हूं। पहले तो Manisha Rani इस वक्त social media पे दोस्तों एक हैशटैग के साथ बवाल मचा रही हैं, और ये जो हैशटैग है ये है manisharanierabegins। जी हां, मैं आपको बता दूं दोस्तों, तो ये हैशटैग चल रहा है और इस वक्त जो है 3 लाख से ज्यादा लोगों ने इसको सपोर्ट किया है। सोचिए, बिग बॉस में ज्यादातर ऐसा होता था, लेकिन अभी इस वक्त जो है 3 लाख से ज्यादा लोग जो हैं वो इस चीज को लेकर बवाल मचा रहे हैं। Manisha Rani era begins, ये देखिए social media पे है, ये 7th नंबर पे ट्रेंड कर रहा है। Three, three lakh twenty thousand plus post के साथ ये बवाल मचा रहा है, जिसमें सब यही कह रहे हैं कि ओ मनीषा ने ऐसा कर दिया, मनीषा ने वैसा कर दिया, Manisha is great, Manisha is this, Manisha is that. भाई मनीषा की अगर बात करें दोस्तों तो मनीषा तो है ही बवाल, और मनीषा की अगर बात करें तो मनीषा के जहां पे टोनी कक्कड़ के साथ सॉन्ग आ रहा है, उसके बाद उनका एक और सॉन्ग आ रहा है। सेकंड सॉन्ग की मुझे डिटेल्स एग्जैक्टली नहीं मिल पाई हैं, जैसे ही वो मिलेंगी सॉन्ग की डिटेल्स मैं आपको जरूर बताऊंगा। इसके साथ साथ आप लोगों को बताना चाहता हूं दोस्तों, तो Manisha Rani को पवन सिंह जी जो हैं, अ, जो भोजपुरी सुपरस्टार है, उनके साथ भी गाना ऑफर किया गया है। अब देखते हैं कि मनीषा उस पर काम करेंगी कि नहीं। लेकिन क्यों मैं कह रहा हूं, क्योंकि मनीषा के पिताजी मनोज जो हैं, उनसे बातचीत जब मेरी हुई थी तब उन्होंने ये बात बोली थी कि, अ, बेटा मैं नहीं चाहता मनीषा जो है भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में काम करे, क्योंकि मनीषा जो है वो बॉलीवुड के लिए है और मैं थोड़ा सा भोजपुरी इंडस्ट्री को थोड़ा सा एक you know सीट बैक में रखता हूं। खैर अंकल जी की विश मनीषा पूरी करेगी या नहीं करेगी, मनीषा क्या इस चीज को लेगी या नहीं लेगी, जितनी भी सारी चीजें हैं, जितनी भी सारी चीजें हैं उन पर मैं आपको फाइनली अपडेट बताऊंगा। आप टेंशन मत लो, इंटरनल सोर्स है मेरे, कंफर्म सोर्स है, आप देख लीजिए। मैंने बोलता टोनी कक्कड़ के साथ मिलने जा रही है, वो मीटिंग है, डिनर प्लान है, फोटो सामने आ गई थी, सेट पर से फोटो सामने आई हैं। इसके साथ साथ मनीषा की जो भी अपडेट आएगी, कहीं मत जाइएगा, Telly Khazana राहुल भोज बताएगा आपको, टेंशन मत लो। Keep on watching, bye bye.